Welcome to Fantasy Council. Big Bash League के फाइनल के बाद लगातार जो मैंने चार मैचेस कवर करे उसमें मैंने अपना वादा पूरा किया। मैंने आप सबको वादा किया था कि फाइनल अगर आपका खराब गया है ना तो अगले चार मैचेस में इतना पैसा कमा के दूंगा कि किसी ने सोची ना होगी। और उसके अलावा एक नया चैलेंज जो दे रहा हूं मैं अपने आप को, क्यों दे रहा हूं? सबसे पहले चैलेंज क्या है? तीस दिन में एक करोड़ रुपए। ध्यान से सुनो, अगले तीस दिन में तीस दिन, सिर्फ और सिर्फ तीस दिन। मैचेस कितने होंगे? हो सकता है साठ मैचेस हो, हो सकता है सत्तर मैचेस हो, लेकिन मैं कौन से खेलूंगा वो सब आपसे शेयर करूंगा। फैंटेसी में और ट्रेडिंग में, कौन से मैच में फैंटेसी खेलनी है, कौन से मैच में ट्रेडिंग खेलनी है, कौन से मैच में फैंटेसी प्लस ट्रेडिंग दोनों करना है, वो सब आपको टेलीग्राम चैनल पे बताऊंगा। और अगले तीस दिन में कमा के दिखाऊंगा एक करोड़ रुपए। एक करोड़ रुपए वैसे तो मैं आराम से दस से बारह दिन में कर सकता हूं, लेकिन ये चैलेंज मैंने अपने आप को एक और अच्छे तरीके से दिया है कि मुझे सिर्फ पांच से छह लाख रुपए से बनाने हैं एक करोड़ रुपए। ठीक है, तो मान के चलो आपका जो बजट है वो है पचास हजार रुपए या साठ हजार रुपए या पांच हजार रुपए, छह हजार रुपए या पांच सौ रुपए, छह सौ रुपए। अब आपके ऊपर है <clears throat> कि आप उस चीज को फॉलो करते हैं या नहीं, जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। ठीक है, समझ गए? और धीरे धीरे इसकी और अपडेट्स आपके पास आएंगी, वो टेलीग्राम चैनल, इंस्टाग्राम पेज पे हर जगह आपको देखने को मिलेगी। आज मैच जो होने वाला है वो होने वाला है जोबर्ग सुपर किंग्स मतलब जेएसके, और एक तरफ रहने वाली है MICT MI Cape Town. Pollard की कप्तानी, ड्यूप्लेसिस की कप्तानी, दोनों ही टीम के हाल बेहाल है, बहुत ही खराब हाल चल रहे हैं दोनों ही टीम के। रात के नौ बजे मुकाबला खेला जाएगा केप टाउन के होम ग्राउंड पे, न्यूलैंड्स पे। इस मैच में बहुत सारे कमाने की अपॉर्चुनिटीज हैं, बहुत ध्यान से अगर आप वीडियो देखेंगे तो आप समझ जाएंगे कि इस मैच में कैसे आप ज्यादा से ज्यादा पैसा कमा सकते हैं। तो ध्यान से टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करना है हर एक फैंटेसी काउंसिल सब्सक्राइबर को, फैमिली मेंबर को। क्यों? क्योंकि यहां पे अब पैसे कमाने का सिलसिला चालू नहीं हुआ है, अब पैसे छापने का सिलसिला चालू हो चुका है। अगले तीस दिन आपके लिए इतने इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं कि आपके लिए लाइफ चेंजिंग भी हो सकते हैं। अगर आप अपनी जिंदगी से परेशान हैं तो एक डिसिप्लिन ला सकते हैं ये तीस दिन अगले, चाहे आप जॉब करते हो, चाहे आप बिजनेस करते हो, चाहे आप एक स्टूडेंट हो, अट्ठारह से ऊपर, स्कूल नहीं, अट्ठारह से नीचे वालों के लिए गेम नहीं बनाए, हमेशा बोलता हूं ये बात। उसके बाद भी आप कर रहे हो तो वो आपका लुकआउट है, मेरा नहीं, क्योंकि आप अपने घर में बैठे, मैं नहीं जानता आप सोलह साल के लड़के हो, सत्रह साल के हो या चौदह पंद्रह साल के एक बच्चे हो, अठारह साल से ऊपर, इस चीज का ध्यान रखना। तो ये सारे लोग बहुत ध्यान से अगले तीस दिन में अगर जिंदगी बदलना चाहते हो तो डिसिप्लिन हो जाना कि अगले तीस दिन में क्या करना है। पैसे कमाने के कॉन्टेक्स्ट में आप अपनी डेली रेगुलर लाइफ में क्या करते हो मुझे उससे कोई मतलब नहीं है, मुझे मतलब है कि मुझे आपको पैसा कमा के देना है अगले तीस दिन में। तो टेलीग्राम चैनल कैसे ज्वाइन करना है इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो की डाल रखा है। साथ ही साथ मैंने कमेंट पिन किया हुआ है जिसमें मिलेगा टेलीग्राम चैनल का लिंक, और यहां पे मिलेगी आपको स्मॉल लीग की टीम, पर्सनल गाइडेंस एकदम फ्री, आपसे एक रुपया चार्ज नहीं किया जाएगा, सब कुछ मुफ्त मिलेगा, क्योंकि दिन के तीन तीन मैचेस हो रहे हैं। बीपीएल चल रहा है उसमें ट्रेडिंग बता देता हूं, आईएल टी ट्वेंटी चल रहा है उसमें कभी कभी टीम डाल देता हूं, जैसे कल मैंने टीम डाल के हंड्रेड परसेंट क्लीन स्वीप मारा है, और ऐसे टी ट्वेंटी की बहुत सारी चीजें मैं आपसे शेयर कर ही लेता हूं। तो ध्यान रहे, डेली फ्री गिव अवेज, जैसे कि आज वाली वीडियो में रहने वाला एक मेगा फ्री गिव अवे। इस गिव अवे में तीन चीजें रहने वाली हैं। एक तो फर्स्ट लाइक फर्स्ट कमेंट के होंगे दस लकी विनर्स। उन दस लकी विनर्स को क्या मिलेगा? सौ रुपए का पेटीएम कैश। तो ये तो उन लोगों के लिए है भाई जिनका बजट बहुत ही कम होता है और जो चाहते हैं कि उन्हें सौ रुपए दिन के बनते रहे, तो दस बंदों के लिए तो ये है। और वो विनर अभी तक हो भी गए होंगे क्योंकि वीडियो आती है सेकंडों में सौ सौ लाइक मार देते हैं, लौंडे हमारे चीते हैं। दूसरा है five best comments will get five hundred rupees. Best comments आपकी इच्छा, जो भी आपका कमेंट हो। और एक कमेंट रहने वाला है जिसमें मैं देता हूं दो लकी विनर्स को, वैसे फाइनल में तो पंद्रह हजार दिए थे, इसमें मिलेंगे पांच पांच हजार रुपए का पेटीएम कैश, लेकिन दो लकी विनर्स होंगे और सिर्फ एक ही सवाल होगा। वो सवाल क्या होगा वो मैं वीडियो में आपसे आगे पूछूंगा आगे चलते वक्त। लेकिन ये जीतने के लिए करना क्या है, वीडियो को पूरा देखिए। Fantasy Counsel के सब्सक्राइबर को ही हम ये प्राइस देंगे, तो मेक श्योर कि आपने सब्सक्राइब किया हो और लाइक और कमेंट तो आप दिल खोल के करिए, ठीक है। चलो अब स्टार्ट करते हैं हम लोग आज के लाइनअप से। जेएसके की बैटिंग और पूरी टीम बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग ऑन पेपर्स तो नजर आती है, लेकिन ऑन द फील्ड बताऊंगा क्या कर रहे हैं। फैफ रीजा ये ओपनर्स हैं, Riley Louis du Plooy, Makhanya, Moeen Ali, Donovan Ferreira, Romario Shepherd, David Wiese आपको खेलते हुए नजर आएंगे, नांद्रे बर्गर, लिजार्ड विलियम्स और the veteran leg spinner Imran Tahir. इनके पास वैसे तो पांच बॉलर मेन है, एक दो तीन चार और पांचवें होते हैं मोइन अली और छठे अब हो जाते हैं डेविड वीजे। इस टीम के साथ ये टीम उतरेगी मैदान पे। इनका ऐसे टी ट्वेंटी का जो रिकॉर्ड है बहुत ही ज्यादा खराब रहा है, सिर्फ एक ही मैच जीत पाए थे, वो भी प्रिटोरिया कैपिटल से। बाकी ये लोग MICT से पहला मैच हार गए थे जोहान्सबर्ग अपने मैदान पे, फिर डीएसजी से डरबन में जाके हारे, फिर पाल के घर में जाके हारे, मतलब हर जहां गए वहां मुंह पिटवा के आ गए, लेकिन अपने घर में बुला के प्रिटोरिया कैपिटल्स का मुंह पीट दिया। उसके बाद फिर पाल रॉयल से अपने घर में फिर हार गए। अब देखते हैं ये टीम खेल कैसा रही है, इनकी परफॉर्मेंस कैसी चल रही है। अगर आप देखेंगे ड्यू प्लेसिस छह रन, सात रन, दस रन, नौ रन, सत्रह रन। अगर आप देखोगे पूरे टूर्नामेंट में भाई साहब सिर्फ और सिर्फ फ्लॉप हुए हैं और कुछ नहीं किया उसके अलावा। रीजा हेंड्रिक्स जीरो, पहले मैच में जीरो पे आउट, लेकिन उसके बाद अड़तीस रन, आठ रन, चार रन और पिछले मैच में सेवेंटी नाइन और मेरे को काफी सारे कॉन्टेस्ट एक तरफा जितवाए थे। ल्यू डिप्लॉय अड़तालीस, एक, इकहत्तर, तैंतीस, तीस रन लगातार अगर चल रहा है तो डिप्लॉय अच्छी बैटिंग कर रहा है और स्ट्राइक रेट के साथ कर रहा है। मखानिया ने ये तो पता नहीं क्यों आया है, चालीस रन इसने मार दिया ना, मेरे ख्याल से यही इसका हाईएस्ट स्कोर रहेगा इस पूरे ऐसे टी ट्वेंटी में। पिछले मैच में पंद्रह रन पे आउट हो गया था। फिर हम आते हैं इनके मोइन अली पे, इंग्लैंड के प्लेयर हैं, हम सब जानते हैं कि कितने ज्यादा वो एक्सपीरियंस है, कितना ज्यादा इनका नाम है। मोइन अली ग्यारह रन विकेटलेस, दूसरे मैच में छत्तीस रन एक विकेट, अट्ठारह रन एक विकेट, पच्चीस रन विकेटलेस, तेईस रन और दो विकेट भी अपने नाम शुमार करे थे। और ये मैच ये जीत सकती थी जेएसके, लेकिन फिर आखिरी में इनकी फील्डिंग इतनी गंदी रही ना, वो फील्डिंग से आ रही, कीपर ने स्टंपिंग छोड़ी मोइन अली की बॉलिंग पे, बहुत घटिया फील्डिंग थी। डोनोवन फरेरा चौदह, चार, पांच, छप्पन और पिछले मैच में कुछ नहीं है। रोमारियो शेपर्ड चौंतीस, एक विकेट, जीरो, एक विकेट, जीरो जीरो, तीन विकेट यहाँ और पिछले मैच में कुछ भी नहीं कर पाए। काइल साइमंड्स को पिछला मैच खिलाया गया और कैच वैच तो पकड़ी दी थी लौंडे ने। लिजार्ड विलियम सात रन एक विकेट, जीरो रन चार विकेट, दो रन एक विकेट, तीन विकेट और पिछले मैच में सिर्फ और सिर्फ एक विकेट ही इनके नाम हुआ। नांद्रे बर्गर को मैंने पिछले मैच में ड्रॉप किया था, पर पहले मैच में इन्होंने लिए थे दो, एक, जीरो, दो और पिछले मैच में मैंने ड्रॉप किया तो जीरो विकेट, पैसा आया। ताहिर एक, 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 किसी भी ऐसे मैच में ये नहीं गए विकेटलेस <clears throat> और कोई भी ऐसा मैच नहीं रहा जिसमें दो विकेट लेके गए। अब हम आते हैं इस हेड टू हेड वाले मैच में जब ये लास्ट टाइम MICT से भिड़े थे। ड्यूप्लेसिस आउट हुए थे छह रन पे, रीजा जीरो, अड़तालीस मारे थे दुप्लॉय ने। मोइन अली ने ग्यारह रन मारे और चार ओवर भी कराए थे पूरे। चौंतीस रन और एक विकेट लिया था रोमारियो ने, ये चेस कर रहे थे, हार गए थे 98 रन से, बहुत बड़े स्कोर से। नांद्रे बर्गर दो विकेट, एक लिजार्ड और एक लिया था इमरान ताहिर ने। ये हुआ था पिछले मैच में। जब हम आगे की तरफ चलते हैं, इनके हेड टू हेड रिकॉर्ड्स देखते हैं और साथ ही साथ देखते हैं कि इस मैदान पे कौन चलता है। इनका होम ग्राउंड तो अब ये रहा नहीं, लेकिन ड्यूप्लेसिस ने यहाँ पे बहुत मैचेस खेले हैं। 18 मैच में 527 रन, 31 के एवरेज। ये आईपीएल नहीं है ना, तो फॉर्म नहीं है। आईपीएल में देखना ड्यूप्लेसिस क्या करेगा। तीन मैच में चौदह रन है हेड टू हेड में। पिछले पांच मैच मैंने आपसे डिस्कस कर लिए, तो हम फोकस करेंगे हेड टू हेड रिकॉर्ड्स और वेन्यू रिकॉर्ड्स पे। सोलह मैच में तीस के एवरेज से चार सौ सतासी रन है इस मैदान पे केप टाउन के रीजा हेंड्रिक्स के, और हेड टू हेड में सिर्फ दो रन। जब ल्यू डिप्लॉय पे आते हैं तो तीन मैच में एक सौ पचास रन और तीन मैच में अड़तीस रन इस मैदान पे। मखानिया चार रन एक बार खेल चुका है इनके खिलाफ और इस मैदान पे भी चार मैच में सिर्फ बीस रन। मोइन अली एक मैच ग्यारह रन विकेटलेस और इस मैदान पे इनके दो विकेट ऑलरेडी है, वो भी एक ही मैच में। पिछले पांच मैचेस अच्छे गए हैं इनके। डोनोवन फरेरा तीन मैच चालीस रन एक विकेट, ये बॉलिंग भी कराते थे और इस मैदान पे सिर्फ सात रनों की पारी। देखो आज मोइन अली बॉलिंग से ठीक ठाक कर सकता है क्योंकि सामने वाली टीम अभी स्ट्रगल कर रही है, लेकिन MICT के आज इरादे मुझे अलग लगते हैं, तो इनके बॉलर्स पे मैं कम भरोसा करूंगा और बैट्समैन पे भी। लेकिन रोमारियो के हेड टू हेड रिकॉर्ड्स अच्छे हैं, तीन मैच में चौवन रन दो विकेट और इस मैदान पे एक मैच जो खेले थे उसमें पांच रन भी मारे थे और एक विकेट भी लिया था। डेविड वीजे इस मैदान पे बहुत मैच खेल चुके हैं, बारह, लेकिन विकेट सिर्फ पांच ही है, रन पिचहत्तर भले ही है। नांद्रे बर्गर एक मैच में दो विकेट हेड टू हेड में और इस मैदान पे पांच में पांच, दो में दो है लिजार्ड विलियम्स के और इस मैदान में चार में पांच, इमरान ताहिर एक में एक और इस मैदान पे दस में बीस विकेट। बहुत खेले हैं इमरान ताहिर इस मैदान पे। MICT का जो खेमा है, शुरुआत में तो इन्होंने आग दे रखी थी, लेकिन उसके बाद इनकी हालत खराब हो गई थी। रासी वेंडर डूसान, रियाल रिकल्टन, ये है इनके ओपनर्स। फिर आते दिवाल ब्रेविस जो इनफॉर्म है भी नहीं भी, Liam Livingstone, Kieron Pollard, Sam Curran, नया इन्होंने खिलाया डिलानो को और इसने पिछले मैच में डाल ही दिए इनके, कसम से बता रहा हूं। जॉर्ज लिंडे, थॉमस कैवर बहुत अच्छा बॉलर है, एक चाइना मैन बॉलर टाइप ये बॉलर है और बहुत अच्छी बॉलिंग कराता है।
कागिसो रबाडा और नुआन तुषारा, क्या स्ट्रॉन्ग टीम है। आपको लगता है इसका ग्राफ ये होना चाहिए, लाल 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 लाल, सिर्फ दो मैच जीती है। और मैं आपको पक्की श्योरिटी देता हूं आज ये हालत खराब कर देंगे जेएसके की। पहला मैच ये डीएसजी से हारे डकवर्थ लुईस मेथड से, दूसरा मैच ये जेएसके से जीते जो मैं आपको अभी बता ही रहा था, और काफी बड़े मार्जिन अट्ठानवे रन से। सुन्नी से हारे सनराइजर्स ईस्टर्न केप से, केप टाउन में अपने ही मैदान पे चार रन से। रॉयल से जीते आठ विकेट से, फिर रॉयल से हारे, फिर डीएसजी से हारे, और अभी रिसेंटली फिर एसई से फिर से हार गए। अच्छा, अब आप देखोगे अगर यहां पे एक चीज आती है, इनके स्कोर्स, रासी वेंडर डूसान चौबीस, एक सौ चार, इकतालीस, इकतालीस, जीरो, उन्नीस, दो। राशि का बल्ला पिछले तीन मैचेस से बिल्कुल खामोश है, जीरो, उन्नीस, दो। रिकल्टन लगातार शुरू में बहुत चला, 87, 98, 58, 94, उसके बाद रिकल्टन कहाँ है, अब खो गया है, किसी को मिलता नहीं है। पांच रन, तेरह रन और सिर्फ और सिर्फ सत्ताईस रन। फिर हम आते हैं लियाम लिविंगस्टन, जिन्होंने पहले मैच में इकतीस रन एक विकेट, दूसरे मैच में बारह रन एक विकेट, फिर दो रन जीरो विकेट, उसके बाद बाईस रन एक रन और फिर छब्बीस रन, और पिछले मैच में कंप्लीटली विकेटलेस। सैम करन एक विकेट, एक विकेट, सैंतीस रन जीरो विकेट, एक अठारह जीरो, अड़तीस एक, और पिछले मैच में तीस रन मारे लेकिन विकेटलेस, बिल्कुल विकेटलेस, और एक ओवर में बड़ी मार पड़ी भाई साहब को। पोलार्ड छह उन्नीस, लेकिन यहां से बॉलिंग करानी शुरू कर दी, चौबीस रन दो विकेट, यहां विकेटलेस, यहां विकेटलेस, यहां जीरो रन। पिछले मैच में मैच जिता सकते थे, तीस रन बल्ले से तो मारे, लेकिन वो बड़े खामोश बल्ले से मारे थे। दिवाल ब्रेविस टूर्नामेंट ठंडा जा रहा था, पांच पांच आठ दस जीरो, लेकिन इक्कीस छब्बीस के साथ थोड़ी सी फॉर्म वापस आई है, जो मैं आपको भी बता ही रहा था लाइनअप डिस्कस करते हुए। डिलानो को लाए, और ये जो चार रन आप देख रहे हैं भाई साहब नौ बॉल्स में है, इसलिए ये चार रन से मैच हार गए, वरना ये मैच जीतते, हंड्रेड परसेंट जीतते। जॉर्ज लिंडे दो विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट, और पिछले मैच में विकेटलेस, लेकिन ग्यारह रन तीन बॉल में मारे थे इन्होंने। थॉमस कैबर, पहला दो मैच जो थे ना कोई नहीं जानता था पहले तीन मैच में, फिर मैंने इसकी बॉलिंग देखी लाइव, तीन विकेट, एक विकेट, दो विकेट, और पिछले मैच में मैंने रखा एक विकेट। बढ़िया बॉलर है, रखना टीम में, बहुत अच्छा बॉलर है। नुआन तुषारा को जैसे ही लाए दो दो अपना काम कर गया तुषारा। रबाड़ा दो एक एक जीरो जीरो दो, तो ऐसा खेल रही है टीम। अगर इस टीम में कोई चेंज हो सकता है ना तो डिलानो भाई निकालो इसको टीम से, उखाड़ फेंको, उठाओ, पटकी दो, टैकल कर दो, अगर ये टीम में भी आने की कोशिश करे। बड़े दिल से चाहता हूं। इस मैदान पे और जेएसके के खिलाफ कैसा खेलते हैं एमआई केप टाउन के प्लेयर्स, ये जानना और ज्यादा जरूरी हो जाता है, क्योंकि अब आप देखेंगे तीन मैच में रासी वेंडर डूसान गए एक सौ अड़तीस रन हेड टू हेड में, बहुत अच्छे रिकॉर्ड्स हैं। इस मैदान पे हैं इक्कीस मैच में छह सौ सोलह रन उनतालीस की एवरेज से, definitely a key player in grand league. फिर हम आते हैं रिकल्टन, जिन्होंने दो मैच में एक सौ उन्नीस रन मारे हैं और इस मैदान पे भी पैंतीस की एवरेज है। आज दोनों ओपनर के चलने के बहुत हाई चांसेस हैं।
दिवाल ब्रेविस के तीन मैच में चौहत्तर रन एक विकेट, उनतीस की एवरेज। फर्स्ट बैटिंग में मैं कहूंगा थोड़ा सा रिस्क लिया जा सकता है दिवाल ब्रेविस, लेकिन फर्स्ट बैटिंग पे। फिर हम आते हैं लियाम लिविंगस्टन की तरफ, एक मैच बारह रन एक विकेट हेड टू हेड में। फिर हम आते हैं मैदान पे जहां पे इनके आठ मैच में 121 रन भी है और एक विकेट भी इनके नाम शुमार है। एरन पोलार्ड एक मैच में नौ रन, इस मैदान पे इन्होंने चौदह विकेट अपने नाम कर लिए और दो सौ इक्यासी रन। रिसेंटली देखने में आया बॉलिंग कराने लगे भाई साहब, लेकिन आज मुझे लगता है लियाम लिविंगस्टन से बॉलिंग कराई जा सकती है इस मैच में अगर थोड़ा स्पिन को मदद हुआ। सैम करन तीन मैच में बीस रन तीन विकेट, इस मैदान पे दस मैच एक सौ उनतालीस रन और छह विकेट इनके नाम शुमार है। आगे जब हम चलते हैं तो हम आ जाते हैं डिलानो पे। जाने दो ये बंदा नहीं करता कुछ भी भैया, इसको बॉलिंग भी नहीं दी गई, पता नहीं क्यों खिलाया। छह मैच में चौवन रन एक विकेट भले ही इसके नाम हो। कगीसो रबाडा के हैं तीन में तीन, इस मैदान पे सोलह में पंद्रह। जॉर्ज लिंडे के तीन में पांच, इस मैदान पे दो सौ पैंतालीस रन अट्ठाईस विकेट। ये देखने वाले आंकड़े हैं जो बहुत फायदेमंद होते हैं। थॉमस कैबर के इस मैदान पे दो में पांच है, मैं इसलिए कहता हूं रखो अपनी टीम में। और चलो मैं आपको ऑलरेडी एक और चीज दे देता हूं इस वीडियो में, उन लोगों के लिए जो मेहनत करते हैं, पूरी वीडियो देखते हैं और हमें मेरे को आके बहुत शिकायत करते हैं यार कि आप पूरी टीम में डाला करो भैया, कॉपी पेस्ट वाले हमारे क्लैश करा देते हैं। तो ये है मेरा इलेवेंथ प्लेयर थॉमस कैबर, ठीक है। नुआन तुषारा के रिकॉर्ड्स अभी ज्यादा अवेलेबल नहीं है क्योंकि इन्होंने SA T20 में इसी साल एंट्री मारी है अच्छे वाली। चलो आगे की तरफ चलते हैं। न्यूलैंड्स का ये मैदान रहने वाला है, केप टाउन का बहुत प्यारा मैदान है, एकदम सुंदर। डेढ़ सौ रन यहाँ का एवरेज स्कोर होता है। हाईएस्ट टोटल है यहाँ दो सौ दो रन दो विकेट, लोएस्ट टोटल है अट्ठावन रन। फिर जब हम जाते हैं टोटल मैचेस यहाँ पे खेले गए हैं सिक्सटी नाइन, बैटिंग फर्स्ट जीती है बत्तीस, बैटिंग सेकंड जीती है सैंतीस। चेज डिफेंड कोई खास आपको डिफरेंस ज्यादा नजर नहीं आएगा, यहाँ चेज भी होता है यहाँ डिफेंड भी होता है। बिलो स्कोर 150 21 टाइम्स, पंद्रह बार डेढ़ सौ से एक सौ उनहत्तर के बीच में बना है, एक सौ सत्तर एक सौ नवासी के बीच में ग्यारह बार और एक सौ नब्बे से ऊपर दो बार। तो मैं बोल सकता हूं कि ये डिसेंट स्कोरिंग ग्राउंड है, डीएसजी डिसेंट स्कोरिंग ग्राउंड। लेकिन कुछ मैचेस अगर हम देख लेते हैं ना तो हमें समझ आ जाता है कि भाई इस मैदान पे इन तीन मैचेस में ये हुआ है तो मेरी टीम में ये ये चीज होनी चाहिए, ऐसे बेटर समझ आएगा। सुनना, तेईस जनवरी हाल ही में डीएसजी यहाँ पे एक सौ सत्तावन रन बनाती है छह विकेट के नुकसान पे, MICT सिर्फ एक सौ इक्कीस रन बना पाती है। ये होता है डिफेंड और ये है एक एवरेज स्कोरिंग मैच, मतलब यहाँ पे स्कोर कम बना है इस वाली पिच पे। और क्या हुआ था इस पिच पे, टोटल गिरते हैं पंद्रह विकेट, जिसमें से आठ लेके जाते हैं स्पिनर्स और सात लेके जाते हैं पेसर्स। तो क्लियरली स्पिनर को बोलबाला मिलता है इस पिच पे। अब MICT को ये पिच फेवर नहीं करी, डीएसजी इस पे मैच जीत गई। लेकिन जब उन्नीस तारीख को पाल रॉयल्स यहाँ पे एक सौ बहत्तर रन बनाती है तो MICT चेज मार जाती है एक सौ पिचहत्तर साढ़े सोलह ओवर में। टोटल विकेट गिरते हैं दस, जिसमें स्पिनर लेते हैं छह और तीन मिल पाते हैं पेसर्स को। अब ये क्या है, ये रहा हाई स्कोरिंग मैच क्योंकि यहाँ पे चेज अच्छा हो गया।
तो MICT चाहेगी दोबारा हमें एक ऐसा मैदान दिया जाए जहां पे हम चेज अच्छा कर सके, समझ रहे हो, या फिर फर्स्ट बैटिंग में रन ज्यादा बना सके। तो ऐसी पिच ही आप एक्सपेक्ट करना इस मैच में। 16 जनवरी को सनराइजर्स बनाती है 202, MICT 198 बनाती है, पेसर्स लेके जाते हैं 6 विकेट और स्पिनर को मिलता है सिर्फ एक, और ये भी एक हाई स्कोरिंग मैच होता है, लेकिन ये 4 रन शॉर्ट रह गए। तो मैं मान के चलता हूं एक बैटिंग विकेट देखने को मिल सकती है आज वाले मैच में, क्योंकि ऐसा ही चाहेगी MICT की टीम। बहुत दूर आ गए हैं वीडियो में हम, और बहुत दूर जब हम आ जाते हैं तो मैं आपसे एक चीज कहूंगा कि अगले 30 दिन आप मुझे टेस्ट करें, मुझे जज करें, मेरी नॉलेज पे, मेरी प्रिडिक्शंस पे, मेरी teams पे, हर चीज पे जज करें। लेकिन उससे पहले एक काम करें, सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि अगले 30 दिन अगर आपने मेरे साथ बिता लिए, अगर आप पहली बार आए, देखो जो पुराने बंदे हैं वो सब जानते हैं, वो सब बहुत पैसा कमा के बैठे हुए हैं, लेकिन नए बंदों का क्या? मैं, मेरा फर्ज सिर्फ पुराने ही बंदों को पैसा कमा के देना नहीं है, मेरा फर्ज ये भी है कि जो नए बंदे फैंटेसी में आ रहे हैं, ट्रेडिंग को सीखना चाहते हैं, जो पैसा कमाना चाहते हैं, अपने घर की टेंशन दूर करना चाहते हैं, एक्स्ट्रा इनकम चाहते हैं, उनकी भी मदद करना। तो मेक श्योर कि आप करें सब्सक्राइब, बेल आइकन को करें प्रेस, और साथ ही साथ वीडियो को लाइक जरूर कर देना, क्योंकि आपको बहुत सारी अच्छी चीजें मैं आपको लगातार बता रहा हूं एकदम एक्यूरेसी के साथ। और अब चलते हैं इनके पिछले हेड टू हेड मैच पे। देखो जब ये पिछली बार भिड़े थे ना तो बदतमीजी हुई थी उस मैच में। MICT ने बनाए 243 रन, राशि 104, 98 रिकल्टन, 5 रन दिवाल, 12 9। इनकी कोई जरूरत है जब ऊपर से 104 98 रन बन रहे हैं। विकेट लेने वाले बॉलर्स जो यहां से थे, दो मिले थे नांद्रे बर्गर को, एक लिजार्ड को, एक रोमारियो को और एक मिला था ताहिर को। ये छिपकली ने उस दिन अच्छी बॉलिंग करी थी। ये चेज करने आए 145 पे ऑल आउट, 6 0 9 48 मारते ल्यू डिप्लॉय ने, 11 मोइन अली, 14 फरेरा, 34 रोमारियो, 7 9। ये हुआ था इस मैच में, ब्रूटल बदतमीजी। जॉर्ज लिंडे 2 विकेट, हेनरिक्स 1, रबाड़ा 1, लिविंगस्टन 1, 2 ओली स्टोन और 1 सैम करन। सबने विकेट ही लिए थे यार, कोई बचा ही नहीं। चलो अब हम देखते हैं आज के मैच के की प्लेयर्स। अगर जो मैं विकेट सोच रहा हूं वो विकेट दी जाती है तो बहुत दिन से फ्लॉप चल रहा है फैफ डुप्लेसिस, और मैंने अभी तक इसको सीवीसी नहीं बनाया, ये भी आपने देखा होगा किसी भी मैच में मेरा कैप्टन या वाइस कैप्टन फैफ नहीं था, मेरे अपोनेंट्स का सबका था। लेकिन मुझे लगता है फैफ के बल्ले से एक बड़ी पारी आ सकती है। सामने वाली टीम में अगर कोई परेशान कर सकता है तो यार लिंडे या फिर रबाड़ा को थोड़ा अगर ये देख के खेल जाए तो ड्यूप्लेसिस का काम बन जाएगा इस मैच में। दूसरे की प्लेयर आते हैं नांद्रे बर्गर। अगर JSK पहले बैटिंग करे तो आप इसे चाहे तो ड्रॉप कर सकते हैं, लेकिन अगर पहले बॉलिंग करे तो बर्गर को अपनी टीम में रखना, टिक्की लगा देगा ये सामने वाली टीम के बीच में। रोमारियो शेफर्ड फर्स्ट बॉलिंग में 100% रखो, बॉलिंग कराएगा, सेकंड इनिंग में बैटिंग भी करके देगा, दोनों केस में आपको फायदा ही फायदा करके देगा। फर्स्ट बैटिंग में अगर मान लो JSK फर्स्ट बैटिंग भी करती है तो भी 100% रखो, ये बहुत बढ़िया की प्लेयर है आज के मैच के लिए।
फिर आते हैं थॉमस कैबर की तरफ। थोड़ी डिफरेंशियल पिक बता रहा हूं मैं आपको जो अनकॉमन है, जिन्हें मुझे पता है लोग छोड़ के आएंगे। कैबर को लोग छोड़ के आएंगे, फैफ को लोग छोड़ के आएंगे, बर्गर को लोग ड्रॉप करके आएंगे क्योंकि अभी विकेटलेस गया, इन्हें रखो, फायदा होगा। कैबर की तो बॉलिंग अच्छी है और जेएसके का जो मिडल ऑर्डर है वो थोड़ा अच्छा नहीं है। रबाड़ा MICT पहले बॉलिंग करें, आंखें बंद करो, रबाड़ा को टीम में डालो। सीवीसी की बात करते हैं, देखो आज के मैच में सीवीसी के सबसे जो बेस्ट ऑप्शंस निकल के आते हैं, फैफ मैं मान के चलता हूं बहुत ज्यादा रिस्की है, लेकिन रिस्क है तो इस्क है। आज मुझे लगता है फैफ के बल्ले से 40 प्लस रन की तो पारी एटलीस्ट आ जानी चाहिए, ताकि फैफ दिखा सके कि क्यों ये इतना बड़ा प्लेयर है, जाना जाता है। रियान रिकल्टन के बल्ले से इस मैदान पे इसी टीम के खिलाफ रन आने चाहिए। कगीसो रबाड़ा एक अच्छे ऑप्शन है कैप्टनसी के लिए, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अगर आप कैप्टनसी के लिए जाएं तो राशि वेंडर डूसान को सी में जाएं और वीसी में रबाड़ा के लिए आप चले जाएं। मोइन अली वीसी के लिए ठीक है, सीवी के लिए अच्छा ऑप्शन नहीं है। और सैम करन अगर फर्स्ट बॉलिंग करती है ये टीम तो आप अपना वीसी ट्राई कर सकते हैं करन को, बाकी कोई चेंज नहीं टीम में। हाँ, तो तीन मैचेस में दो जीती है जेएसके और एमआई केपटाउन ने मार लिया एक बार बाजी। तो चलो ये भी बता देता हूं कि आज कौन फ्लॉप हो सकता है, कौन हिट हो सकता है। मुझे लगता है Faf, du Plooy, Moeen Ali, Romario, Burger, एक दो तीन चार, ये लोग हो सकते हैं हिट जेएसके की तरफ से। इधर की तरफ से मेरे को लगता है लियाम लिविंगस्टन अगर बॉलिंग कराएगा तो और अच्छे पॉइंट्स देके जाएगा। रिकल्टन, राशि, ये दोनों अच्छा करके जा सकते हैं। सैम करन अच्छा करेगा, हिट होंगे रबाड़ा जी, नुआन तुषारा और थॉमस कैबर, ये मेरी तरफ से हिट वाले बंदे हैं। चलो अब बनाते हैं हम हमारी स्मॉल लीग की टीम। MyMaster11 पे विनिंग का सिलसिला आप देख ही रहे हैं कितना ज्यादा चल रहा है। आप पैसा कमा रहे हैं, हम कमा रहे हैं, लेकिन अगर आप किसी और ऐप पे हार रहे हैं तो आज फिर से आपको मूल मंत्र बनाता हूं फैंटेसी में जीतने का। MyMaster11 पे खेलना चालू करो, इतना ज्यादा पैसा कमाओगे कि आपको मजा आ जाएगा जनाब। चलो अब हम अपना मैच निकाल लेते हैं। रात के 9 बजे खेला जाता है। मैं बहुत खुश हूं भाई इस मैच से, लेकिन तारीख कौन सी हो गई, कहाँ गया? ओ मैं तो DSDPC पे पहुंच गया। कहाँ है हमारा 29 जनवरी का मैच? रिफ्रेश कर लेते हैं। हम्म, ये कौन सा, ये तो हम नहीं खेलेंगे। अच्छा, ILT20 अगर आप खेल रहे हो तो बहुत बढ़िया चीज है क्योंकि फायदा होता ही है उसमें, लेकिन ट्रेडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से काफी अच्छा है वो। मैं आपको सजेस्ट यही करूंगा कि टेलीग्राम पे जो उसकी टीम डालूंगा देखते रहना। तो अब बना लेते हैं क्या रहने वाली है मेरी टीम आज के मैच की। देखो रिकल्टन को ले रहा हूं अपनी टीम में, दूसरे कीपर की जरूरत नहीं है। बैटिंग में ले रहा हूं राशि वेंडर डूसन को, फैफ को मैं रखूं, मुझे पसंद है भाई, सीधी बात है। रीजा को अभी रख लिया है। ऑलराउंडर ऑप्शन में हम जब जाते हैं तो Sam Curran, Moeen Ali, Liam Livingstone, Romario Shepherd, ये चारों मुझे चाहिए ही चाहिए। बॉलिंग में रबाड़ा को रखूंगा, कोइट्जी खेलता तो मैं हमेशा रखता अपनी टीम में, नांद्रे बर्गर को रखूंगा और नुवान तुषारा को रखूंगा। ये हो जाती है मेरी टीम। लेकिन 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 गड़बड़ हो गई, गड़बड़ हो गई, गड़बड़ हो गई। रीजा को छोड़ना पड़ेगा। रीजा को छोड़ के मैं जा रहा हूं कैबर के लिए, क्योंकि मुझे लगता है कैबर ज्यादा पॉइंट्स दे सकता है। तो आप चाहे तो फैफ को ड्रॉप करके कैबर को ले सकते हैं, जो भी आपका मन करे, या लियाम लिविंगस्टन को भी ड्रॉप कर सकते हैं। मतलब एक को ड्रॉप करके आप चाहे तो रीजा के लिए जा सकते हैं, या तो फैफ को ड्रॉप कर दो या लिविंग को। सीवीसी सिंपल है यार, देखो इस मैच का सीधा सीधा फंडा है, हमारे पास ले देके एक बढ़िया ऑलराउंडर बचता है रोमारियो शेफर्ड और एक बचता है मोइन अली। ये सीवीसी के लिए सबसे बेस्ट है। वीसी अगर बनाना चाहो तो फर्स्ट बॉलिंग में आप तुषारा को ही बना सकते हो। तो ये रहती है मेरी टीम। अब आज का सवाल क्या रहने वाला है वो मैं आपसे पूछने वाला हूं, और बहुत ही बेहतरीन सवाल है। आपको सिर्फ ये बनाना है कि भाई आज के मैच में जीएल का कैप्टन कौन निकलेगा, ग्रैंड लीग का कैप्टन कौन निकलेगा। जैसे मान के चलो आपने कोई भी नाम दे दिया, भैया आपने दे दिया नुहान तुषारा, अब जीएल का कैप्टन है तो 100 से ऊपर पॉइंट दे रहा है, तो आप लिख सकते हो दो आंसर, जैसे 101 पॉइंट और 97 पॉइंट्स। 101 दिए तो भी आपका जवाब सही, 97 दिए तो भी आपका जवाब सही। सिर्फ यही सवाल है और कोई दिक्कत नहीं है। बाकी हम मिलेंगे फिर टेलीग्राम चैनल पे इस मैच के टॉस के बाद। मेक श्योर कि आपने वीडियो को लाइक कमेंट कर दिया हो और यार दोस्तों में शेयर किया हो, और फिर टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना।